वी वन जस्टिस अगर वो पताल में भी छुपे हुए है तो कलर पकर के उठा के लाना है कानून के हवाले करना है इस तरीके से इसको मार्डर किया गया है कि ये केबल एक मार्डर नहीं है ये एक मेसेज भी है हमारी बेटी की जो मत हुई है उसको ऐसा कुछ जानकारी मिल गई तो ये सब घिनोने काम जिन लोगों ने मिलके कर रहे थे उन लोगों के लिए ये बेटी खत्रा बन गई और उसकी जो आवाज है और वो आवाज को एकदम पूरे तरह उसको दबाने के लिए ये मार्डर किया कि कि भाई ये प्रयास अगर कोई करेगा आरजी का और मेडिकल कॉलेज और उस्पिडल में बैट के उसका हालत ये जैसा होगा इस मामले में सबसे इंपोर्टेंट एविनेंस क्या थी वो बोडी थी और कुछ नहीं है एविडेंस नहीं है आपागों वही पुलिस जिसके पास ये इंटेलिजनस इंफॉर्मेशन नहीं थी कि भाई हजार के उपर जो है उपद्रवी वहां पे आने वाले हैं वही पुलिस है जिसके पास ये इंटेलिजनस इंपुट आ गया कि वो मैच में कुछ गरबर उने वाँ भाई कलकत्ता पुलिस आपकी प्रियरिटी क्या है हम पुलिस पर सवाल तो उठा रहें लेकिन ये भी तो दियान देना चाहिए कि ममता बेनरजी सिर्फ मुख्य मंत्री ही नहीं वह ग्रे मंत्री भी हैं स्वास मंत्री भी है क्यूंकि ये संदीब गोज जो है ये एक अपराधी है ये आज नहीं है पिछले कुछ सालों से वहां में रैकेट चला रहे था नहीं देखो ममता बेनरजी ने हम सब लोगों ने देखा कि आज प्रधान बंद्री को चिठे लिए टाइमिंग देखो एक निर्भया होता है दूसरा निर्भया होता है तो निर्भया वान निर्भया टू निर्भया थी भाई ये कब तक गिलेंगे हम की इंटेंशन फिर क्या है साजा दिलवाना इंटेंशन है या फिर कुछ छुपाना इंटेंशन है जो वहां के पुर्प्रधाना चारे थे जंदीब गोष्ट, वारदात के दूसरे दिनी उनको दूसरे ज़़ा नियुकती मिला इसको तो रिवार्ड मिल गया, इसको तो पुरशकार मिल गया इसको तो गोल्ड मेडल दे दिया, राजधर्म का पालंग करिए आप तो भरोसा किरा दिया, बंगाल में मैंने 25 साल पत्रकारिता किया उस दिन बंगाल में जो मैंने देखा, वो ये 25 साल का जो अनुवाब है मेरा, मैंने कभी नहीं देखा कि मानना ये बड़ा मुश्किल लग रहा है, हो सकता है ये काम एक ही ने किया होगा कुलकाता में 31 साल के ट्रेनी डॉक्टर के साथ, रेप और मडर के वारदात के बाद, पूरे देश में आक्रोश का महर है डॉक्टर्स सडकों पर हैं, अस्पतालों में काम करना बंद कर दिया है, मरीज परशान है, सुप्रेम कोर्ट ने निवेदन भी कर दिया लेकिन क्या ये मामला सुलच जाएगा? सबसे बड़ा सवाल यही है अभी के समय में कि ये मामले का निप्टारा कैसे होगा? महिलाओं को सुरक्षा कैसे मिलेगी? क्या बार-बार महिलाओं को अपनी इजज़त आबरू को बचाने के लिए सडकों पर मुंबत्ती लेके ही चलना पड़ेगा? क्या ये सरकार महिलाओं की सुरक्षा में नाकाम रह गई है? यही सवालों को समझने के लिए हमाय साथ News 18 के मैनेजिंग एडिटर, जो वो जोती प्रमानिक सर हैं, आए इन से समझते हैं क्या ये पूरा मामला है? ये जो रेप की घटना है, इसको जड़ से कैसे खतम किया जाए? सबसे पहले ये जो आज ही कर मेडिकल कॉलेज का मामला सामने आया है, इसमें आपको क्या लग रहा है ये जो इस पे लगातार आरोप लग रहे हैं, कि ये गलत कामों में लगा हुआ था है, इस हॉस्पिटल में बॉडी की स्मंगलिंग भी होती थी, ड्रग से लेके हर काम का गलत काम हुए हैं और सेक्स रैकेट बी चला है और उसी षाश्पिटल में यह रेप वारदात आगे और बहुत ब्रूटल तरीके से उसमें पॉलिस की लापरवाही भी हमें दिख रही है और इसपे सवाल हर पोई उठा रहा कि आज सुप्रीम कोट मे बी इस पे इसावाल देखो उतकर जो है मैं आपको सुरू से बता रहा हूँ कि मामला इतना बिगर क्यों दिया मैं एक एक करके आपको बता रहा हूँ कि लापरभाही किस हद तक लापरभाही की सिकायत है पहली बात देखो कि यह जो विक्टिम है बहुत ब्राइट स्टुडेंट थी मध्धंबर के परिवार से थी अब जब इसकी बॉड़ी मिलता है उस दसा में मिलता है भयानक उस दसा पे जो उसके बॉड़ी मिलती है परिवार की सिकायत ये है कि एक फोन आती है और फोन पे ये बताया जाता है कि आप लोग अस्पताल आईए क्योंकि आपकी बेटी खुद कुसी किया है आत्मात तक ये है अब देखो अब तक ये कपका है ये नौतारी की हद्शा हुई है लेकिन आप तक ना तो कलकत्ता पूलिस ना तो हेल्थ डिपार्टमेंट अस्पाताल से कोई अधिकारी ये नहीं जो परिवार को ये बता रहे है कि भई आपकी बेटी अत्मात तक कर ली जिसने परिवार को ये information दी कि आपकी बेटी में अत्मात करें कौन थे वो वो व्यक्ति कौन था जिसने फोन किया किसी ने तो किया होगा तो मतलब देखो सुरू से ही ये जो जगनना पराद हुआ है उधर इसको ले करके आम आदमी के दिमाख में दिल में एक के बाद एक सवाल क्यों उठ रहे हैं क्यों मबला इतना बरावन गया क्यों लोग अच सरकों पे हैं ये समझना जरूरी है पहली बात ये है दूसरी बात जो सुप्रीम कोट जो हमारे देश के प्रधान बिचारपती चीप जास्टिस खुद जो ये सवाल उठाए है कि भाई ये घटना किधर घटी है एक सरकारी अस्पताल में ये बाडी को किन लोगों ने पहले बार देखा कुछ डॉक्टर्स ने देखा कैसे वो बाडी वहाँ पर पड़े हुए थे जो इनक्वेस्ट रिपोर्ट मैंने परहा सुरत हाल जो मैजिस्ट्रेट के आखों के सामने जो मैजिस्ट्रेट ने नोट किया उसमें उसमें पंदरा इंजूरी मारके पूरे सरीर में इंजूरी मारके उससे एकदम सही ये पता चलता है कि भई इसके साथ बलातकार हुआ है इसके साथ जवरदस्ती हुआ है और इसको मारर किया गया है और सारे डॉक्टर लोग देख रहे ना तो प्रिंसिपल ना तो वो सरकारी अस्पताल और मेडिकल कॉलेज आरजी कॉर उसका सूपर डेपूटी सूपर मतलब जो लोग पैरेंट्स है वो अस्पताल का जो वो अस्पताल अभिवावक है उसकी बेटी की मोत हुई है तो उन्होंने कोई कॉम्प्लेन नहीं लिखती है कोई कॉम्प्लेन नहीं है आपके आखों के सामने एक शब जो परे हुए है जिसके शरीर में पंद्रा जो है इंजूरी मार्क है सबसे बरीवाद क्या है कि ये बेटी जिस जो मैट्रेस के ऊपर इसकी बॉडी मिली वो मैट्रेस खून से एकदम जो है एकदम सना हुआ था तो इसमें समझ में आ रहे है न कि भाई ये इस एक सिंपल केस अब माडर यूडी केस होते है फिर लापरवाई की सिकायत मैं तीसरी बात बता रहा हूँ पेरेंट्स लोग जब आस्पताल पहुचते हैं उन लोगों को तीन घंटे तक मैं समझ लो कि मैं उसका बाप मेरी बेटी की मौत हो गई है मुझे पता है मैं आस्पताल पहुचा और तीन घंटे तक वो पीता को माता को अपनी बेटी को देखने तक नहीं दिया क्यूं क्यूं नहीं देखने दिया इसलिए ना लोग आज सरक पर उतरे हैं और सवाल पुछ रहें कि वही आप लोग क्या चुपाने का कोशिश कर रहे थे क्यूं माता पीता जब मौचते हैं अस्पताल क्यूं अप तुरंट क्यूं नहीं लेके जाते हैं क्यों नहीं दिखाते हैं, उसको तो पता चल ही गया है, कि बेटी और नहीं है, बेटी की मौत हो गई है, देखने क्यों नहीं दिया, सवाल उठता है, लोग सवाल पूछ रहें, चौती बात, वो जो पोस्ट मॉटम हुआ, कहा हुआ है, जिस अस्पताल के खिलाब सवाल उठ रहें, लोग उंगली उठा रहें, दस चीज़ें पूछ रहें, कलकत्ता में और हस्पताल नहीं थे, कलकत्ता में ऐसे मेडिकल कॉलेज और भी बहुत है, कलकत्ता के पूलीस, पूस्ट मॉटम, पूलीस मॉर्ग है, पूस्ट मॉटम बहुत सारे जगा पे होते हैं, जिस हस तब तक यह जो principle जिसके खिलाप सारे सवाल उड़न मी जिसका इए सुपर वह इंडा 울ाध में थे आप जो कॉलेज जो मेडिकल को डिश है आप और लोग उधारी पस ना तो पूलिस ताकि अधालत जो बोलते हैं कि राजधर्म का पालंग करिए ऐसा क्यों करिए कि लोगों की भीतर जो उसको बरकरार रखो आप सरकार के प्रती भरोशा आप तो भरोशा किरा दिया एक के बाद एक लफर वाई फिर वो पोस्ट मुटे मुधर होता है फिर देखो तक जो है सारे कलकत्ता में लोग गुस्से पे सरग पर उतार गये थे परिवार के लोग दस सवाल उठा रहे हैं अगर सरकार पुलिस अपने आपको ट्रांस्पारेंट रखने का कोशिश किये होते तो हम क्या देखते हैं ऐसे बॉडी को प्रिजर्ब किया जाता है क्यूकि ममला तक तक उस जगा पर पहुँच गया कि अधालत में पहुचने वाली थे दस पियाएल होने वाली थे वही उआ नेक्स डे सुबे कलकत्ता हाई कोड में इस ममले की सुनवाई होती है पब्लिक इंट्रेस्ट लिटिगेशन, दस पब्लिक इंट्रेस्ट लिटिगेशन, मेरा संखा अभी मैं बता नहीं पाऊंगा, लेकिन एक से अधिक पब्लिक इंट्रेस्ट लिटिगेशन हो गई तक तक, तो ये बॉडी को प्रिजब करना चाहिए था, क्यों, ये समझना ब एक आधिक आदमी है इसको मैं जाच के दौरान इसको मैं सामने लाना चाहता हूँ तो मुझे एविडेंस चाहिए और इस मामले में सबसे इंपोर्टेंट एविडेंस क्या थी वो बॉडी थी तो ये बॉडी को प्रिजर्ब करना चाहिए था सब बॉडी भी जो बॉडी के आधिस पर CBI ये जाच अभी कर रही है और हाई कोट के नजर में ये जाच चल रही है मतलब ये कोट मोनिटर्ड एंक्वेरी चल एंवेस्टिकेशन हो रही है ठीक है और कोट में एकदम जो है पिरियोडिकल रीपोर्ट जामा करना परेगा CBI को तो फिर आप जो है तुरंत उसको क्रिमेशन खतम कर देता हूँ तो मतलब क्या हुआ कि सबसे इंपोर्टन्ट एविडेंस जो है वह अभी कोई जो है इन्वेस्टिकेटिंग एजेंसी के सामने नहीं है अभी मौमला जो है कुछ सरकंस्टेंशल एविडेंस कुछ फोरेंसिक एवि पोस्माटम और उन समय हुए थे सीवी आए के पास भी वही रिपोर्ट होंगे तब बॉडी के एक दम और कुछ नहीं है एविडेंस मतलब अब कुछ नहीं है कुछ नहीं है अभी जो है इसके बाद क्या शिकायत है लोग क्यों गुसे में आ गया अब सब जानते हैं कि कलक रही है यह समय बड़ा भयानक है हमें खुद को अपने आपको प्रोटेक्ट करना परेगा भई आम आदभी को प्रोटेक्ट करने का गाई तो किसके उपर है किसके उपर है सरकार के उपर है हम सरकार को क्यों चुनते हैं कि सरकार संग्विधान के तहित हमें प्रोटेक्शन कि जीने का जो अधिकार है वो एंशियोर करने का दाइक तो किसका है सरकार का तो जब सरकार फेल करती है सिकाय दिये है तब वो लड़की ये क्लारियन कॉल देती है फेस्बूक में पोस्ट कर देती है कि आये कि द इंटर्वेनिंग नाइट आफ जब फ्रीडम अट मिडनाइट जैसे हम मनाते है वैसे हम रिक्लेम दानाइट पनाएंगे ये रात हमारी है उतकर सुम को याद होगा कि तुमने मुझे एक सवाल पूछा था कि मैंने ऐसा लिखा था मेरा सोशल मीडिया हैंडल में कि बंगाल में मैंने पच्ची साल पत्रकारीता किया मैंने बंगाल में बहुत सारे सोशल मुव्मेंट देखा हूं पत्रकार होने के नादे उस दिन बंगाल में जो मैंने देखा वह ये पच्ची साल का जो नुव यह पहले बार मैंने देखा कि कलकात्ता चोर कलकात्ता पार करके हर एक डिस्ट्रीक्ट में हुआ हर एक टीर1 टीर 2 टीर 3 सिटी में हुआ हर एक छोटे-छोटे सहर में हुआ गाउं देहात में हुआ लोगों की गुस्सा किस हाथ तक पहुचने से लोग ऐसे एक सोशल मीडिया पे एक पोस्ट देख करके लोग ऐसे रस्ते पे उतराते हैं लेकिन फिर लफ आर भाई देखो उसी रात क्या हुआ हम सब देखा पुरे देखे हैं पुरे दुनिया देखे हैं क्योंकि सारे दुनिया से सवाल उट रहे हैं पुरे देश से सवाल उट रहे हैं बंगाल में क्या हो रहे हैं कलकत्ता में ये क्या हो रहे हैं उस रात तो सब कुछ जगा हुआ था of the investigating agency to protect the PO मतलब क्या है place of occurrence क्योंकि evidence वही पर चुपे हुए है एक बार नजर पर नहीं है दूसरे बार जाओ तीसरे बार जाओ क्योंकि अपराधी क्या करते है यह जो है एक typical criminal psychology होता है कि अपराधी उसका कुछ ना कुछ निसान तो छोर के आते है तो वो place of occurrence बहुत important बहुत ही important मैने रखते है तो हम लग उन्हें क्या देखा हजार के उपर हुलीगन वो अस्पताल में हमला करते हैं रात के अंधरे में तोर फोर करते हैं और वोही place of occurrence seminar hall chest medicine का जो seminar hall जहां से ये हमारी बेटी को लाश ब्रामा तूती है वहां तक पहुचना का प्रयास करते हैं फिर रुकते हैं पुलिस कहीं भी नहीं थे ये शिकायत है कि भाई हमला जब हो रहा है तब पुलिस पहले भाग गया उसके बाद फिर बाद पुलिस फोर्स वहां पे पहुचती है और पूरे जो है एरिया को प्रोटेक्ट और वो सब तो ये सवाल कलकता हाई कोट उठाते है ये सवाल सुप्रेम कोट उठाते है और हमने क्या सुना हमने ये सुना कि पुलिस कमिशनार अफ कलकता ये प्रेस कंफरेंस करते हुए बताते है कि हमारे पास इंटल इंफोर्मेशन इंटेलिजेंट इंफोर्मेशन नहीं था वही पुलिस जिसके पास ये इंटेलिजेंस इंफोर्मेशन नहीं थी कि भाई हजार के उपर जो है उपद्रवी वहाँ पे आने वाले है हमला करने वाले है वो ही पूलिस है जिसके पास ये इंटेलिजन्स इंपुट आ गिया कि भाई डर्भी में जब संडे कलकत्ता में होने वाला था दोनों टीम के भीतर जिसको लेकर के जो है बंगाल में बहुत संटिमेंट जुरे हुए है कलकत्ता में लोग जो है करीब एक लाक के आसपास लोग वो मैच देखने स्टेडियम पहुचते है जब भी हम डर्भी देखते हैं यह हमारा अनुबाब है लेकिन पूलिस ने क्या बोल दिया कि इंटेल इंपूट है कि वो मैच में कुछ गरबर होने हैं कुछ लोग जो है वो मावल खराब करने का प्रयास करेगा वहाँ पे प्रदर्शन करेगा तो मैच को पूलिस बोलते हैं बिधान अगर पूलिस बोलते हैं कि यह मैच में जो प्रोटेक्ट करने के लिए, वो प्रोटेक्ट करने के लिए आपके पास पुलिस नहीं है, आपके पास इंटेलिजन्स इंपुट नहीं है, लेकिन ये मैस्च में कुछ लोग प्रदर्शन कर सकते हैं, कुछ गरबर कर सकते हैं, वो इनफोर्मिशन है, तो मतलब क्या है सिलेक सुप्रीम कोट यह सवाल उठाते है कि चिप जस्टिस अफ इंडिया कहते है कि मुझे समझ में नहीं आ रहे है कि कलकात्ता पुलिस क्या कर रही थी प्लेस ऑप ऑकरेंस जो है उसको भी प्रोटेक्ट नहीं कर पाया यह क्या चल रहा है यह मैं नहीं आप नहीं बंगाल के आम पुरे देश के आदमी नहीं है खुद हमारे देश के चिप जस्टिस उठा रही है और इसका जवाब वही है जो पुलिस कमिशनर साब ने दिया पुलिस कमिशनर ने उस दिन जब रात में प्रेस कांफरेंस कर रहे थे उसमें उन्होंने मीडिया पे भी सवार उठा दी पुलिस पर भरोसा करें। लें पुलिस और सरकार पे तो देखें, एक clear चीज आ कि वहां की जनता को और देश की वी जनता को भरोसा नहीं है। जो भी चीजें जैसे एडी की जाच होती है तो एडी पर हम लाओ जाता है, अब पुलिस सीधी मीडिया पर सवाल उठारी मतलब हम लोग पर सवाल उठाए कि हमारी गलती है कि हमने दंगे भड़काए उस प्रेस कॉंफरेंच में यह देखिए यह नहीं होने से अच्छा होता सवाल फिर उठाते हैं लोग कि भाई आपकी प्रायरिटी क्या है भाई कलकत्ता पुलिस आपकी प्रायरिटी क्या है आपकी प्रायरिटी तो यह जाच करना है आपकी प्रायरिटी जो यह जगन्नों अपराद क्या है उसका जो अपरादी है उसको ढूंड के निकालना है एक है इसके पीछे दो है तीन है दस है कितने लोग है उसको जो है अग से निकालो पाताल से निकालो सर्क से निकालो और उसको जो है अगर संभब है तो फाशी संगे में लटका दो ऑर इसाब से अगर अदालत यह ताइक करते हैं कि भई यह हीनियस क्राइम केवल नहीं है यह रेरेस्ट अब दा रेर काइम है तो फासी होगा एही कानून बताते हैं तो पूलीस वो प्रायरेटी छोड़ करके क्या पूलीस की यह प्रायरेटी बन गई हैं को तीन सो लोगों को बुलाओ आ आइसे तीन डॉक्तर को ऐसे कोलकत्य पुलीस सामन करते हैं सोचल मीडिया पोस्ट पर सवाल उठाते हैं और हमने उने क्या दिखा कि दो डॉक्टर को बुलाए और हजार डॉक्टर रस्ते पर उदर गहा है करके कलकात्य के और एक सरकारी अस्पताल और मेडिकल कॉलिज से इसकॉट करके जो कलकात्य पुलिस हेड कोटर है लाल वजार वो लेके जाते हैं फिर गुस्सा कि आप डॉक्टर को बुला रहे हो समन कर रहे हो अगर चलो मान लिया कि डॉक्टर साब ने कोई छोटी मोटी ग तो वो समन कर रहे हो तो पूछताच करो के तो आपका तो कोई समय जो है टाइम कंजूमिंग कुछ तो कर रहे हो न वही जो टाइम आप इसमें बिता रहे हो या फिर बरबात कर रहे हो तो आप ये केस के पीछे लगाए तो फिर पुलिस की प्रायरिटी क्या है ये भी सवा क्या चाहते हो क्या आप का इंटेंशन क्या है कि दोसी को सजा दिला ना यहां फिर यहां से नजर घुमा देना यहीं हो रहे हैं हम पुलिस पर सवाल तो उठा रहे हैं लेकिन यह भी तो धियान देना शाड़िए कि मंताब अनरजी सिर्फ मुख मंतरी नहीं है वो ग्रिमंतरी वह है इतनी हुअ स्वास मंतरी भी है १ैर शारा चीज जितना पर श denis हैं सब कुछ मंतब अनरजी का अंडर आधी है यहां तो सब कुछ मंताब एनरजी है, एक पूरा पावर, मैं निर्भया की माँ से बात करा था, उन्होंने क्लियर कोड किया, कि मंताब एनरजी एक दबंग महिला है, दबंग महिला है, जब सारी पावर इतनी जादी पावर है, आपके पास सारा रूल रेगुलेशन है, तब तो इन पे भी सवाल होता है, लेकिन सवाल की इस बात पर, अगर मैं यह चीज का जिकर करता हूँ, कि भायनक जो है, आरोप है, इसके उपर भायनक आरोप है, यह जो भूत पूर्व जो प्रिंसिपल हुआ करते थे, संदीव घोस, इसके उपर बहुत बढ़ा इल्जाम अगरा ओफसर है, और यह वो अगतार अली है, जो वही आर जिकर मेडिकल कोलेज और होस्पिटल में एक समय डेपूटी सूपर का दायत्तो निभाया, अभी वो हमारे बंगाल में और एक जो मेडिकल कोलेज है, मुर्सीदावाद धिस्टिक्ट में, मुर्सीदावाद मेड बहुत भयानक जो है शिकायद ले करके की और बोलते हैं कि हुजूर आप इस पर दखल दीजिए क्योंकि ये संदीब गोज जो है ये एक अपराधी है ये आज नहीं पिछले कुछ सालों से वहां में रैकेट चला रहे थे किस किस चीज की ले करके पहला अरफ इल्लिगल मैने लंडेमशंत उद्व कि जो ब्रिश्वेरात ऐसे एक बादॉड साथ दखले स्टीच collect कर्णा वहा जा वहां कमी में कॉज़ें कमीशा लावारी चला हूस 돼ीमशंत वाल मैने। इसके उपर क्या भायना कारूप है वही लासो को ले करके वह लासो क्या बेवसा करते थे बाहर बेचते थे बंगलादेश में उसको बेचते थे खतरनक दूसरी बात हम सबको पता है कि एक इतना बरा स्पाताल में हर रोज कितना किलोग्राम कितना केजी बायोवेस्ट प्रोड्यूस होता है सिरिंज बोलो ग्लाब्स बोलो अपरेशन के बाद जितने सारे जो चीज़े ठेके जाते हैं सारे चीज़ों को हम बायोवेस्ट बोलते हैं इसके उपर इतना गंभीर आरोप इनों ने लगाया कि यह जो है बायोवेस्ट बाहर बेचते थे तीसरी बात Miss use of public fund and purchasing equipments at higher rate उसके बात Procurement of machineries at high price and procurement of category item from open market at a high rate Renting hospital space for food stall without approval of appropriate authorities Irregularities in expenditure for undergraduate and postgraduate counselling Miss use of academic funds इतना ही नहीं भई चौकाने वाली बात मैं मताने वाला हूँ Illegal appointments and parking nexus मतलब यह क्या नहीं किया और यह सब जो है देखो इसका एपीडेविट है कलकत्ता हाई कोड में इन्होंने जो जमा किया अक्तार आली वो एपीडेविट से परके मैं सुना रहा हूँ यह कब की कहानी है 2022 की कहानी है 2022 ने यह सारे चीजे जो लिख करके लिखित इसके खिलाप Department of Health Government of West Bengal इसके खिलाप लिखित जो है सिकायत होती है लेकिन इन्होंने यह सवाल उठाया कलकत्ता हाई कोड के मैं नहीं उठा रहा हूं यह अक्तार आली ने यह सवाल उठा रहे है कि इसको कॉन protection दे रहा है इसके उपर किसी प्रभाव साली का हाथ तो है जरूर आसिरवाद है जरूर नहीं तो फिर इसको कभी भी transfer किया जाता है कलकत्ता आरजिक और medical college से कोई दुसरा medical college तुरंत वो order withdraw हो जाता है और वो तुरंत बाफस आ जाता है क्यों इसके पीछे कौन है तो ये कलकत्ता high court पहुँचते हैं और कलकत्ता high court में एफिडिफिट लगाते हैं read petition करते हैं कि हुजूर आप इस पर दखल दीजिए ये जाज भी जो जाज के लिए कलकत बंगाल सरकार एक seat बनाती है special investigation team कब बनाती है सुप्रीम कोड में सुनवाई जिस दिन सुप्रीम कोड ने बोला कि सुनवाई करेंगे 24 hours पहले एक दिन पहले seat बना देते हैं फिर सवाल जंता ने फिर सवाल उठाया कि दो साल से अंदर के लोग जो सवाल उठा रहे आप उस पे कोई कारवाई नहीं किये हो सुप्रीम कोड में सुनवाई जब होने वाला है उसके केवल 24 hours पहले आपने seat का क्यों गठन कर दिया फिर सवाल उठाते हैं लोग कि भाई सुरी इंटेंशन क्या है फिर आरोपी को पकरना है और कुछ चुपाना है तो एही हो रहे हैं लोग इसलिए भरक जा रहे हैं लोग इसलिए गुस्से में आ गए हैं लोग इसी निये सरक पर उतर गए हैं तो लोगों का सड़क पो उधरना कि चलिए ए लोग सड़क पर उतरने ममता बैनर्जी तदो आज कि आज है प्रधान नदरी को चिप्थे लिखते हुए मम्ता बैनर जी ने ये मांग किये कि बंगाल में नहीं कि पूरे देश में ऐसे जगन अपराद हर रोज हो रहे हैं तो प्रधान मंत्री से मैं ये आग्रह करता हूं कि इसके खिलाब सक्त से शक्त कानुन बनाया जाए और ताकी ये सब जगन अपराद जो अपराद ही कर रहे हैं उसको इतना जवर्दस्त साजा मिले ताकी दूसरा कोई ये चीज़ करने से पहले दस बर सोचे सवाल लेकिन ये है भई हम लोगोंने हमारे ये देश में निर्भाया होते हुए देखा उसके बाद कल आपने मुझे पढ़के सुना रहे थे काली साम की बात अगर मैं करता हूं कि एक निर्भाया होता है दूसरा निर्भाया होता है तो निर्भाया वान निर्भाया टू निर्भाया थी भाई ये कब तक गिनेंगे हम ये कब तक गिनेंगे हम मैं ये मानता हूं ममता बैनर जी जो हमारे पूरे देश में अभी एक लोता महिल बंगाल का समस्स्रा है ये बात नहीं है, ये पूरे देश में ही हो रहा है, ये तो नासूर है, ऑए देश का वो खतम नहीं है, लेकिन टाइमिंग देखो, फिर लोग सवाल उठा रहे कि चीप मिनिस्टर आपने सही कदम उठाया लेकिन आप क्यों आप क्यों बंगाल में बलातकार माडर की घटना ये पहली बार हो रहा है क्या आप सत्ता पे आये हैं 2011 में ये 2024 अब 13 साल सत्ता पे आप ही है और लोग आपको प्यार से दिल से बार बार चुन के ला रहे हैं लेकिन आप अभी क्यों सोच रहे हैं कि इसके खिलाप कदम उठाना चाहिए ये बंद होना चाहिए इसके खिलाप इतना ही करा साजा होना चाहिए कि लोग ये सब चीज़ करने से पहले दज़बार सोचेंगे आपको पहले करना चाहिए था अभी आप ये क्यों कर रहे हैं तो फिर इंटेंजन को ले करके लोग सवाल उटा रहे हैं सर मैं टाइमिंग पर ही तो बोल रहा हूँ न ये टाइमिंग वही वाली जैसे आपने भी टाइमिंग बता है पुलिस ने आपकी सरकार ने कुछ उसका निश्कर्श नहीं निकाला जब ये केस चल गया CBI के हाँ तो तब आपने CBI पर पूरा दबाव बताना चाहता हूँ आपको की ममता मैनरजी के नेतरूतों में कलकत्ता में एक रैली निकलती है वो रैली में ममता मैनरजी और त्रमूल कॉंग्रेस के सारे तमाम निताओं उन लोगों ने ये आवाज उठाया कि भई आरो पी जो है ये मतलब क्या है अभी कलकत्ता में जाओ बंगाल में जाओ हर एक दिन एक रैली निकलती है तो सबका क्या मांग है we want justice हम ये घटना को जम अभाया बोल रहे है अभाया की जो ये जगन्न अपराद अभाया के साथ हुआ इसका justice चाहिए विचार चाहिए तो ममता दीदी भी क्या है और सारे तमाम त्रमूल कॉंग्रेस रस्ते पे आते है और बोलते है कि we want justice तो justice दिलाने वाला कौन है justice कौन दिलाते है अगर हमारे देश का संग्विधान देखोगे तो हम इसको बोलते हैं कि doctrine of separation of power संग्विधान में ये चीश पस्ट रूप में लिखिते है कि बहु किसका क्या काम है विचार दिलाने का काम किसका है जुडिशियरी का है लेकिन जो दोसी है आरोपी है उसको जो है पकर के कानून के हवाले करने का काम किसका है सरकार का एक्जिक्यूटिव का है वही संग्विधान में है तो आप बोल रहे हैं वी वन जस्टिस आप बोल रहे कि अभाया का जस्टिस चाहिए आप दिलवाईए आपको किसे ने रोका आप चीप मिनिस्टर है आप सरकार का प्रधान है आप ही के नेतरूत में बंगाल मे त्रमूल कॉंग्रेस की सरकार चल रही है पिछले 13 साल तो आपको तो किसी ने रोका नहीं फिर लोग सवाल उठा रहे हैं कि चीप मिनिस्टर साहब आपको किस ने रोका आप दिलवाईए ना हम भी तो वही मांग कर रहे हम तो रस्ते पे उतार के ये नहीं बोल रहे हैं कि हम ममता बनर जी का बिरोत कर रहा हूँ हम तो रस्ते पे उतर के ये बोल रहा हूँ कि हमें जस्टिस दिलवाए हमारी बेटी के साथ जो जगन्न अपराद हुआ है वो आरोपी को या फिर और आरोपी है तो सब को निकालिये और कान पकर के कलर पकर के उसको कानून के हवाले कर किये और इन्वेस्टिकेशन इतना ही पुक्ता करिये ताकि वो लोग छूट नहीं जाए क्योंकि हम भी देखो हमारे देश में बहुत सारे ऐसे जो है उधारन देखे हैं कि कोट ने क्या बूलते है कि महीं यह प्रसीक्यूशन जो है मतलब प्रसीक्यूशन कोन है अभी तो साबुद लेके नहीं आ पाया ताकि मैं उसको उसको गुनेगर मनूं उसको सजा दिला हूं तो आपको क्या करना है अभी आपको यह इन्वेस्टिकेशन इतना पुक्ता होना चाहिए आपकी पुलिस की और प्रसीक्यूशन और जो ट्रायल के समय भूमी का यह होना चाहिए कि एक, दो, तीन, चार, पांच वो तो CBI की जाच चल रही है उसमें आएगा सामने क्या यह एक का कंड है या अनेक का कंड है यह तो पूली जो CBI जाच चल रही है उसमें सामने आएगा अभी तो यह बताना मुश्किल है लेकिन जो भी है तो जस्टिस दिलवाने का काम कि अधालत का भी है सरकार का भी है तो आप दिली दीजिये ना आप क्यू रस्ते पर उतार रहे हैं और बोल डे वी वर्ड जैस्टिस जैस्टिस तो आप देंगे हम अपसे जैस्टिस मंग रहे यह बंगाल के लोगों की जो है मन की बात है अच्छा सब यह मैं एक पोस्ट जाता और हम लोग मैंने इसको वेरिफाई भी किया है यह आरजी कर मेडिकल कॉलेज की पूरी यह लिस्ट है उसमें लगातार अभी यह हो सकते मेरे पास कमी हो लेगन इससे जादा भी हो सकते हैं यह 2001 का मामला तीन का मामला 16 का मामला 20 का मामला फिर अभी 2024 आया है लगातार किसी किसी वो पॉन कहीं पॉध का वर चल रहा है सेक्स रेकर्ट चल रहा है कहीं किसी की किसी ने सूसाइड कर लिया ऐस्टिल के अंदर देखा पुद कर सभी सोचल मीडिया में बहुत सारे चीजे इधर-उधर जो एवारल हो रहे हैं सभी चीजों पर टिपकरनी करना उच इसमें देखो, आरजी कॉर मेडिकल कॉलेजन हस्पताल में चाथ से गिर के एक पेशन्ट की मौत होती है, फिर जो है, और एक जुनियर डॉक्टर की मौत होती है, ये सब चीज आरजी कॉर मेडिकल कॉलेजन हस्पिटल में हुआ है, ठीक है, सबसे बड़ी बात है कि आरजी क मेडिकल कॉलेज और होस्पिटल है वहां पर बहुत खतरनक रैगिंग वो भी सामने आया लेकिन सबकुछ जो हो रहा है एक ही जगाप़ हो रहा है वह जगा का जो प्रिंसिपल है उसके खिलाप आर्व आज से नहीं है पिछले दो साल से चलता आ रहा है लेकिन कोई कारवाई ऐसा कुछ हुआ नहीं है यह अब मैं बता सकते हैं को यह आरूम भी लगे कि वहां पे नवी करन का काम सुरू करने एक दम बिल्कुल एक दम बहुत इंपोर्टन बात आपने सामने रखा कि इसी लिए भी लोग सफाल उठा रहे हैं कि वह जो जगा मैं बार बार बोल रहा हूं कि इन्वेस्टिगेशन में प्लेस अपोर्ण बहु है ना क्योंकि हमने यह देखा कि एक सेप्टी पिंग से एक बाल से बहुत ही मतलब जो है खतरना अपरात का खुलासा पूलिस ने किया है तो अगर प्लेस अपॉकरेंस इतना ही इंपॉर्टन चीज है फिर हम लोगोंने क्या देखा हम लोगोंने देखा कि पी डावलुडी काम सुरू कर दिया जब पूछते हैं लोग जब वहां पर प्रदर्शन करने वाले जुनियर डॉक्टर जा करके रुकते हैं कि वही आप यह क्यों कर रहे हो तो बोला उपर से आधे से क्योंकि इसको रेनोवेट करना है तब उन लोगोंने सवाल उठाया और जुनियर डॉ इसकी दूरी वी साथ 35 मिटर थी ले वही तो बात है ना कि इसलिए बार बार जो है ना इंटेंशन को ले करके सवाल उठा रहे हैं लोग आज अगर तुम सारे बंगाल के जो सोशल मीडिया बंगाल से जो सोशल मीडिया पोस्ट सो रहे हैं पूरे देश से ये घटना के साजा दिलवाना इंटेंशन है या फिर कुछ छुपाना इंटेंशन है और ये चीज को ले करके फिर केबल बंगाल के लोग सवाल उठा रहे हैं सोशल मीडिया में चर्चा हो रहे हैं ये बात नहीं है ये सवाल सुप्रीम कोट ने भी उठाया कि ये क्या हो गया ये क्यू कारण क्या है यह सवाल उठता है सर्थ सुप्रीम कोट ने भी ए सवाल उठाया कि जो वहां के पुर प्रधाना चाहरे थे वारदात के दूसरे दिन ही उनको दूसरे ज़ा निटती मिला उन्होंने रेजिगनेशन दिया उनको सीधे दूसर जगन ट्रांफर कर दिया लेकिन ज के लिए वह वहां नहीं पहुंचे सीबी आई को बीच और आई से उनको उठाना पड़ गया देखो फिर वही जो है मैं सुरू से बार-बार जो आपको बताने का प्रयास कर रहा हूं कि इंटेंशन को लेकर के सवाल है सर मुझे समझना है कि संधी संधी घोस जिसकी बात कर कि हैं यह ट्याक पत्र देते हैं कि कि अजब यह आपके हम बोलते हैं कि अन्डर यॉर नोज यह कैसे हो गया आप अधक्ष है आपके मेडिकल कॉलेजन हॉस्पिटाल में इतना जगन अफराद हुआ अब पहला दिन क्यों नहीं दिया ट्याक पत्र जब बवाल मज गया जब इमार्जेंसी का कम बंध हो गया, तब आप क्या करते हैं? त्याक पत्र देते हैं. और तुरंत क्या हुआ? चार घंटे में, स्पीड देखो, चार घंटे में उसको फिर दुसरा कलकत्ता में और एक बहुत पुराना जो है हमारा नैशनल विडिकल कॉलेजन हस्पिटल है उसमें उसको फिर रियापॉइंट किया जाता है. फिर लोग सवाल उठाने लगे कि भई, इसके उपर उंगली उठा रहे हैं सारे तमाम दुनिया और इतने सारे प्रूफ भी इतने सारे इसके पीछे की कहानी है, आरोब है, हेल्ड डिपाटमेंट के पास सारे फाइल्स है फिर चार घंटे में उसको रियपाइटमेंट करने का मतलब लोगों ने ये बोल रहे हैं कि इसको तो रिवार्ड मिल गया, इसको तो पुरसकार मिल गया, इसको तो गोल्ड मेडल दे दिया, तो फिर वही सवाल कि इंटेंशन क्या है, अपराधी को निकालके उसको कानुन क हवाले करना या फिर कुछ छुपाना मेरा जो अनुभव है मैं आपको बता रहा हूँ यह अगर आप एक बार जो सुरतहाल रिपोर्ट अप पर होगे खुद अगर आप पोस्ट मॉटम रिपोर्ट में क्या लिखा है यह अगर आप एक बार देखोगे तो और कलकात्ता के जितने सारे सीनियर डॉक्टर्स है जिन लोगों से मेरी बात हुई है सबका ये कहना है कि मानना ये बरा मुश्किल लग रहा है हो सकता है कि ये काम एक ही ने किया होगा लेकिन जो लोग इस बिशाई पर एकसपार्ट है इन लोगों का खहना है कि मानना बरा मुश्किल हो रहा है कि एक ने किया हुआ ये कांड किसी एक का है दूसरी बात ये एक जो है जिस तरीके से इसको मार्डर किया गिया स्ट्रेंगूलेट किया मतलब गला दबाया स्मोधरिंग किया मतलब ऐसे कर दिया इसी लिए न इनको इस रिपोर्ट में हम देखते हैं कि दोनों आखों के दो साइड से खून की निसानी है क्यों होता है इसा कितना जबरदस्त किसी को स्मोधरिंग किया नहीं होगा तो ऐसे खून नहीं करती है आंको भी खून था चारत तरफ को तो इसी लिए ये डॉक्टर लोगों का जो है कहना है मानना है मानना ये है कि हमें ये चीज़ को देखते हुए लगता है कि ये एक का कांड नहीं है देखो ये एक का कांड है या अनेक का कांड है ये तो सी बी आई जाच से ही निकल के आएगी हो सकता है ये एक का कांड है उसने कबोल भी कर रहे हैं ये मैंने सिर्फ किया के लिए ठीक ह ये अभी भी investigation चल रही है तो टिपनी करना उचीत नहीं है CBI जाच खतम होने तक हमें जो है अभिक्षा करना ठीक होगा दूसरी बात मरने का जो तरीका है खतम करने का जो तरीका है ये भी जो है बहुत भायनक है इससे वही डॉक्टर लोगों का ये मानना है कि लग रहा है कि ये केबल एक माडर नहीं है ये एक message भी है क्या message कि अगर इहां पे जो आरोप जो मैंने पढ़के सुनाया अक्तार आली ने जो एफिट एफिट दर्ज किया कल करता है इकोड में ये सारे चीजे सामने लाओंगा पब्लिक कर दूँगा इसको लेकर के जो है चारो तरफ फैला दूँगा कि भई यहां पे क्या गंदगी मच गया है क्या ये बात ऐसी बात है कि ये जो हमारी बेटी की जो मत हुई है उसको ऐसा कुछ जानकारी मिल गई तो ये सब घिनोने काम जिन लोगों ने मिलके कर रहे थे उन लोगों के लिए ये बेटी खत्रा बन गई और उसकी जो आवाज है और वो आवाज को एकदम पूरे तरह उसको दबाने के लिए ये माडर किया किया मेसेज ये माडर है ये मेसेज है कि भई ये प्रयास अगर कोई करेगा और जीक कर और बैटके उसका हालत ये जैसा होगा मेरा अनुभब क्या है निरानुभब ये है कि ये डॉक्टर लोग जो बोल रहे है ये एक्सपार्ट्स लोग जिन लोगों से मेरी बात हुई है सबका ये मानना है कि ये केबल एक open and shut simple rape and murder case नहीं है ये एक multi-layered criminal act of commission of criminal act है बहुत सारे चीजे इसमें जुड़े हुए है तो देखो हमें जो है अभी CBI जाच पर भरोसा रखना है हम देश कनागरिक हम अभी CBI जाच पर हम सबकी नजर है और हम ये उम्मिद करते हैं कि CBI जाच से सच बहर आएगी और ये बेटी के साथ हुआ क्या ये सपस्ट होगा अपराधी एक है अनेक है सबको पकरा जाएगा और कानुन के हवाले करा जाएगा किया जाएगा और हमारे देश के जो जुडिसियरी हैं उसको सक्त से सक्त साजा दिलवाएगा यही हम मित करें सामने आए आपको क्या लग रहा है इसमें क्या सरकार की पुलिस की कमिया हो रही या इनसान के तौर पे लोग कम हम जैसे बहुत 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 इंपोर्टेंट बात आपने कहां उतकर्स मैं यही बताना चाहूंगा अज सुबह जो है महराश्ट्र के हमारे साथी से मेरी बात हो रही थी और उन्होंने एक रिपोर्ट निकाला जैसे अब महराश्ट्र की जो घटना हुई है उसकी जिकर किया बदलापूर में हुआ थाने से सटा हुआ जगा जहां पे हम देख रहे हैं कि भी स्कूल के भीतर किंडर गाटन की दो बच्ची के साथ सेक्श्वल तब जो है हमारे साथी हमारे न्यूजेटिन लोकमद चैनल के जो हमारे साथी है उन्होंने एक रिपोर्ट निकाला वो पूने का रिपोर्ट है पूने जिल्ला में उन्होंने रिपोर्ट निकाल करके हमें बेचते हैं और हम देखते हैं चुकाने वाली बात यह है कि पॉक के लोगों के होते, मतलब, बच्ची जिसको जानते हैं, बच्ची जिसको हर अरोच देखते हैं, उसी में से किसी ने उसके साथ ये सबié जो है बतसलोगी किया है, तब पक्सवों से, पक्सवों के त riht जो है कारवाई हो रही है। तो यह केबल सरकार का काम नहीं है, यह केबल पुलीस की काम नहीं है, यह अब कानून में बदलाव लाने से कुछ नहीं कर पा हुए, हम सब जानते हैं कि निर्भाय कांड के बाद तब जो हमारे CRPC और IPC में बहुत सारा बदलाव लाया गया था, और खास करके जो गैंग 76 IPC हुआ करता था, उसमें बहुत सारे बदलाव लाया गया, लेकिन क्या बंद हुआ है यह नहीं बंद हुआ है, तो हमारी सोच, सबकी सोच, उसमें बदलाव लाना परेगा, और बेटी को देखने की जो नजर होता है, उसमें बदलाव लाना परेगा, भई वो इनसान है ठीक है, वो अवरात बाद में है, पहले तो इंसान है, यह जब तक हमारे भीतर से नहीं आ रहे है, समाज के भीतर से अगर संसकार नहीं हो रहा है, तब तक मैं नहीं मानता हूँ कि सक्त से सक्त साजा दिलवाओ आप, अब फासी में भी लटका दो, क्यूंकि हम सब जानते ह कि निर्भाय कांड में जितने आरोपी है, सब को फासी में लटकाया गया है, फिर भी क्या रहे बंद हो गया हमारे देश में, नहीं हुआ, तो यह संसकार जो है, एकदम समाज के भीतर से होना चाहिए, जब तक यह नहीं हो पाएगा, तब तक आप जैसे मुझे गिनाते र भी मैं बोल रहा हूँ, तो हम गिनते जाएंगे, गिनते जाएंगे, गिनते जाएंगे, कब तक मुझे पता नहीं है भी, फुट कर से हुआ